Welcome to my channel. मैं मोहम्मद मुदस्सिर आलम। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। CUCET 2021 में शामिल ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ की एडमिशन प्रक्रिया ऑलमोस्ट क्लोज हो चुकी है। मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा Central University of South Bihar की, दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय की। आप में से वो लोग जिन्होंने फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट या सेकंड कट ऑफ लिस्ट या फिर third and final cut off merit list के थ्रू एडमिशन लिया है, आप में से कई लोगों के लगातार सवाल आ रहे हैं। सवाल काफ़ी कॉमन है, इसलिए मुझे लगा कि एक वीडियो बनाना चाहिए। सवाल पहला सवाल है कि 2 दिसंबर से जो क्लासेस स्टार्ट होनी है उसके लिए क्या, कब से आपको आना है, कैसे आना है, क्या तैयारियां करनी है, हॉस्टल कब मिलेगा। साथ ही साथ वो लोग जिन लोगों ने फ़ीस सबमिट कर दिया है उनका सवाल है कि कब कंफर्मेशन पता चलेगा कि मेरा एडमिशन कंफर्म हो गया है। ये सारे सवाल है। पहला सवाल लेते हैं कि जिन लोगों का एडमिशन हुआ है उन लोगों को प्रोविजनली एडमिशन दिया गया है। आप डिपेंड करता है, अगर आप सर्टिफिकेट से इकतीस दिसंबर 2021 तक प्रोड्यूस कर पाएंगे, जमा कर पाएंगे, तब आपकी एडमिशन कंफर्म होगी, अनलेस वो कैंसिल हो जाएगी। दूसरा सवाल है कि डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने का। वेरीफाई की भी प्रोसेस बहुत ईजी है। कभी भी नोटिस आएगी तो आपको डॉक्यूमेंट्स, जो डॉक्यूमेंट्स है उन डॉक्यूमेंट्स को लाने को कहा जाएगा, वो आप वेरीफाई कर सकते हैं। एक सवाल और भी है हॉस्टल को लेकर। आप में से कई लोगों ने पूछा है कि हॉस्टल अलॉटमेंट कब होगी, कैसे हॉस्टल मिलेगा, क्या सभी लोगों को हॉस्टल मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि हॉस्टल हर किसी को नहीं मिल सकता है क्योंकि लिमिटेड एकोमोडेशन है और नंबर ऑफ़ रूम्स लिमिटेड है। जो मेरिट बनती है CUCET की मेरिट, साथ ही साथ आप किस जगह से बिलोंग करते हैं, इन दोनों क्राइटेरिया को ध्यान में रखा जाता है। तो CUCET की मेरिट लिस्ट उस पर भी फिर कैटेगरी वाइज बनती है, general, OBC, EWS, SC, ST जिस कैटेगरी से हैं, कोर्स वाइज जो भी कोर्स में आपने एडमिशन लिया है उसकी एक मेरिट लिस्ट बनती है, उसमें एक लिस्ट बनती है डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो आप अगर सपोज़ किसी कोर्स में बी ए, बी एड या B S C, B Ed, B L L B में उस कोर्स को टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो हॉस्टल में, चाहे वो गर्ल्स की हों बॉयज़ की हों, अगर उस कोर्स को ट्वेंटी परसेंट सीट्स टोटल मिलते हैं तो उन ट्वेंटी सीट्स के लिए ही अलॉटमेंट होगा। वो ट्वेंटी सीट्स भी अक्रॉस द कैटेगरी, जो सोशल कैटेगरी है, general, OBC, EWS, SC, ST, इस तरह से डिवाइड होगी। तो इस बेसिस पे हॉस्टल दिया जाता है। कुछ लोगों का नाम वेटिंग लिस्ट में हो सकता है। हॉस्टल के रिगार्डिंग ये भी सवाल है कि कब से अलॉटमेंट की प्रक्रिया शुरू होगी। उसके रिगार्डिंग नोटिस आपको CUSB की वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो वेबसाइट पर आप विजिट करते रहें, ज़्यादा परेशान ना हो। आपके मार्क्स अगर अच्छे हैं तो आप कंफर्म रहें कि आपको हॉस्टल मिल जाएगा। जिन लोगों को हॉस्टल नहीं मिल पा रहा है वो भी परेशान ना हो, क्योंकि यूनिवर्सिटी के आसपास ही दो से चार किलोमीटर में शेयर्ड में रूम्स मिल जाती हैं, या फिर आप चाहें तो गया शहर में भी रह सकते हैं, वहाँ से बसेस लगातार चलती हैं, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। मैं आपको फिर बता दूं कि लिमिटेड अकोमोडेशन है, इसलिए सबको हॉस्टल नहीं मिलता है। इस बार एक नई चेंजेस आ रही है कि इस बार से पीएचडी के एडमिशन जो हुए हैं, जिन स्टूडियो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको भी कुछ रूम्स मिल सकते हैं। तो इस बार पहली बार ऐसा होगा कि यूजी पीजी के साथ साथ पीएचडी के स्टूडेंट्स को भी हॉस्टल मिलेंगे। तो ये हॉस्टल की बात हुई।
आप जो भी ज़्यादा जानकारी चाहिए, अपडेट चाहिए, आप CUSB की website W W W dot C U S B dot A C dot in पर आप विजिट करें। एक सवाल आप में से कई लोगों ने पूछा है, फ़ोन भी आया था, ईमेल भी आया है कि क्या दो दिसंबर से आना ज़रूरी है, ज्वाइन करना ज़रूरी है, क्योंकि आप में से कई लोग ऐसे हैं जो कि बिहार से बाहर से हैं, दूर से हैं, गया से दूर से हैं, उनको प्लान करना होगा आना है नहीं आना है। इसका एक सिंपल सा जवाब है, अगर आप पॉसिबल है तो आप दो दिसंबर से ज़रूर यूनिवर्सिटी आएँ। आपके ओरिएंटेशन जो भी ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा डिपार्टमेंट में, उसमें आपको भाग लेने का मौका मिलेगा। अगर आप किसी वजह से नहीं आ पा सकते हैं या आपकी ट्रेन की टिकट नहीं बन रही है या बस से आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं या कोई परेशानी है तो आप तीन चार दिन डिले भी कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होगी, इससे आपका एडमिशन कैंसिल नहीं होगा। हाँ, ये आप यह ध्यान रखिए कि सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस मस्ट है, तो आप ज़्यादा छुट्टियाँ, ज़्यादा क्लासेस ब्रेक नहीं कर सकते हैं, क्लासेस को छोड़ नहीं सकते हैं, क्लास आप मिस नहीं कर सकते हैं। तो ये हुई बात कि दो दिसंबर से आना ज़रूरी है या नहीं है। अगर आप बिल्कुल वेल एंड गुड हैं तो आप आइए, ज़रूर आइए। आप दो दिसंबर से आएंगे तो आपको ही फ़ायदा होगा। अगर आप नहीं आ पा सकते हैं किसी वजह से तो आप तीन चार दिन डिले या एक हफ्ता डिले कर सकते हैं। आने के बाद ही आपको हॉस्टल के रिगार्डिंग, हाँ, जिनका नाम हॉस्टल लिस्ट में आ गया है वो नहीं आ रहे हैं तो आप फ़ी जमा कर दीजिए, ऑनलाइन फ़ी जमा करने को कही जाएगी, आपका अलॉटमेंट पक्का रहेगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई नोटिस आई नहीं है, इसलिए आप परेशान ना हो। इसके अलावा क्लासेज ऑफलाइन मोड में होगी, इस बार ऑनलाइन मोड में नहीं होगी, तो ये दिमाग में ना सोचें कि ऑनलाइन क्लासेज होंगे। फिलहाल सिचुएशन अच्छा है, कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी कम है, तो ऑफलाइन क्लासेस होंगी। Central University of South Bihar का कैंपस पूरा खुला हुआ है, आपका स्वागत है, आप आए। मुझे लगता है कि जो भी आपने सवाल जो आपके मन में तो उनका जवाब मिल गया होगा। एक सवाल और आप में से कई लोगों ने पूछा है कि अगर वेटिंग लिस्ट में है और एडमिशन कंफर्म नहीं होता है तो क्या होगा। अगर वेटिंग लिस्ट में एडमिशन कंफर्म नहीं होता है तो आपके पैसे, पूरे पैसे वापस हो जाएंगे। वो लोग जिन्होंने एडमिशन कैंसिल करवाया है किसी वजह से, उनके भी पैसे कुछ दिनों में, दो से तीन महीने में, जिस मोड ऑफ पेमेंट के थ्रू आपने पेमेंट किया है वो पैसे वापस हो जाएंगे। तो Central University of South Bihar के पर्टिकुलरली आपके लगातार सवाल आ रहे थे, उन्हीं सवालों को मैं एक साथ इकट्ठा करके मैंने इस वीडियो को बनाया, उनका जवाब दिया। मुझे लगता है कि उस वीडियो को देखने के बाद आपको सवालों का जवाब मिल चुका होगा। आगे ख़त्म करने से पहले एक आखिरी इन्फॉर्मेशन कि अब कोई नई लिस्ट नहीं आएगी, फोर्थ मेरिट लिस्ट या फोर्थ कट ऑफ लिस्ट नहीं आएगी, थर्ड लिस्ट ही आखिर थी। जिन स्टूडेंट्स का नाम है उन्हीं स्टूडेंट्स को ही अब एडमिशन मिलेगा, जो वेटिंग में है वही ऊपर जाके उनकी एडमिशन कंफर्म होगी। फर्दर कोई नई नोटिस नहीं आ सकती है। यूनिवर्सिटी ने आप अपना ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को एडमिशन ऑलमोस्ट क्लोज कर दिया है। दो दिसंबर से यूनिवर्सिटी क्लासेस के लिए खुलेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे मेरे वीडियोस को देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं। Thanks a lot, all the best for your career. Welcome to Central University of South Bihar.